नमस्कार किसान भाइयों, ऑल इंडिया फार्मर में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको लेकर आए हैं P D F S R में, मोदीपुरम में है ये। और यहाँ पर खाद किस तरह से तैयार की जाती है, कंपोस्ट खाद, आप खाद को डालकर अपनी फसल को अच्छा कैसे ले सकते हैं और अपनी भूमि को उपजाऊ कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पर भिन्न भिन्न तरीक़ों से जो है एक खाद तैयार की जाती है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो किसान भाइयों चलिए हम यहीं से शुरुआत करते हैं। तो ये देखिए, ये लिखा हुआ है यहाँ पे जीवामृत अवयव। ये देखिए किसान भाइयों, अवयव लिखा हुआ है गाय का गोबर, गौमूत्र यानी गाय का मूत्र, गुड़, बेसन, खेत की मिट्टी, इसमें मिलाकर जो है रखी गई है। और ये ऊपर से ढक्कन बंद कर दिया गया है। ये देखिए। और चलिए इसमें अब इसको देखते हैं, ये नीमास्त्र लिखा हुआ है और अवयव नीम की पत्ती, गोमूत्र, गाय का गोबर, इसमें भी भर दिया गया, पानी भर दिया गया और उसे कुछ समय के लिए रख दिया गया है। सेम यहाँ पे बीजामृत है, अवयव गाय का गोबर, गोमूत्र, चूना, इसमें भी लगा दिया, भर के अंदर रख दिया गया है और ऊपर से इसे ढक दिया गया है ताकि किसी भी प्रकार का कचरा ना हो। ये इस प्रकार से यूज़ में लाई जाती है कि जो किसान भाई अपने खेत की मिट्टी को उपजाऊ बनाना चाहते हैं तो वो बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है ये पंचगव्य अवयव, गाय का गोबर है, इसमें गोमूत्र है, दूध, दही, घी, गन्ना रस, नारियल पानी, पका केला, खमीर और पानी। तो ये ये इसमें डाला गया है। तो किसान भाइयों अब इसके अलावा हम बात करते हैं इसकी, ये लिखा है दस पर्शणी, यानी दस चीज़ों को इसमें मिलाकर बनाया गया है। जैसे कि दस चीज़, नीम है, धतूरा और मदार, कनेर, हल्दी, अरंड, करंज, बेल, आम, अमरूद की पत्ती, गोमूत्र, लहसुन, अदरक व मिर्च, इसमें जो है भर के रख दिया गया है कुछ समय के लिए और इसे ढक दिया गया है ताकि इसे कुछ समय फसल को उपजाऊ और बेहतर बनाया जा सके। किसान अपने खेत से, एक किसान अपने खेत से किस तरह से सोना उगल सके, तो ये मददगार है किसान के कि किसान किस तरह से एक अपने खेत से सोना उगल सकता है, क्योंकि किसान जो है भारत की रीढ़ की हड्डी है। और यहाँ पर मैंने अभी आपको बताया ये P D F S R है, नए नए यहाँ पर रिसर्च होते रहते हैं, ऑर्गेनिक खाद, कंपोस्ट खाद किस तरह से उगाई जाती है। तो मैं आपको कुछ दिखाना चाहूँगा। इधर की तरफ किसान भाइयों ये कंपोस्ट खाद के गड्ढे होते हैं। इसमें क्या होता है, पहले गोबर को काट कर उसमें कुछ दिन पानी लगाया जाता है, गोबर की गर्मी को शांत किया जाता है इन गड्ढों में, फिर केंचुआ डाल के खाद डाल, गोबर डाल के कुछ समय के लिए उन्हें छोड़ दिया जाता है। जैसे जैसे केंचुए उस खाद को खाते रहते हैं, जो का, खाद काला पड़ जाता है और खाल काला पड़ने के बाद केंचुए नीचे चले जाते हैं, अच्छी खाद ऊपर रह जाती है। तो किसान भाइयों अगर आपको हमारे द्वारा बनाई गई वीडियो अच्छी लगती है, लाइक कमेंट एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं ऐसी ही किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।